आज की इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं रिलायंस इंडस्ट्री स्टॉक के बारे में। आज इस स्टॉक में जो गिरावट है वो इसीलिए दिखा चूंकि इस स्टॉक में हमने डिमर्जर के न्यूज़ सुने और इस डिमर्जर के न्यूज़ के कारण ही इस स्टॉक में गिरावट दिखी है। इस समय 2530 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। हालांकि ये गिरावट भी एज पर टेक्निकल देखें तो एक अपॉर्चुनिटी ही है, बिल्कुल इस स्टॉक में घबराने की जरूरत नहीं है। एक बड़े ट्रेंड भी इस स्टॉक में इजीली आपको दिख सकता है। इस समय देखेंगे तो two five eight zero, sorry, two five three zero के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। यहां देखेंगे तो जियो फाइनेंशियल के न्यूज दिख रहे हैं, जो अंडरलाइंग एसेट्स के कंपैरेटिवली जो वैल्यूएशन है जियो फाइनेंशियल के वो काफी ज्यादा है, जिसको लेकर के हमने देखा कि जियो फाइनेंशियल भी लोअर सर्किट पर ट्रेड होते दिखा और यहाँ इसको लेकर के ही कंटिन्यूअस न्यूज दिख रहा है। यहाँ देखेंगे तो और पाएंगे कि जो सी एल एस ए है उसने 3000 के टारगेट दिए और इसके अलावा कुछ भी बड़ी न्यूज़ नहीं है। जो डिलीवरी है वो बेटर है, जो टेक्निकल ट्रेंड है वो थोड़ा वीक है और इस समय टेक्निकली हमने इसीलिए कहा कि 2580 के ऊपर लॉन्ग करेंगे। ये जोन कंसोलिडेट जोन है, इस जोन में अगेन इग्नोर करें या फिर नीचे 2480 के लेवल को ब्रेक डाउन करने दें। इस बीच में तब तक इस स्टॉक को बिल्कुल इग्नोर करेंगे।